अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ, बिलकुल फ्री का आप पर गुस्सा जायज नहीं था, पर असल में तो हम गलत थे, हम गलत थे जो हमने आप पर विश्वास किया, गलत थे जो आपके लिए हम मोहची से लड़े, गलत थे जो हमने आपको अपना आदर्श माना, गलत थे जो हमने आपको सही समझा तुल्सी जी जी, नहीं मोहैं जिन आप के लिए आप ओपे पेर्म करते थे ह किसी और का अवा उक्षि उपकर तreseओ आप अपे अप्षादी गर्टे कुरा चाहते थे इसलिए अपने परिवार से तक लड़ गए आपको दुन्या कि सारी खुषिया देनी की कोशिश की ती मोहैं जी और पदले में हुने क्या मिला? तिरस कार? जब आप घर चोड़कर चली गई थी ना तुलसी जी तुन्होंने कित्ती सारी कोशिश ही की थी आपको वापस लाने के पर फिर भी मोहन जी को क्या मिला? वो दिल तोड़ देने वाला संदेश जिसमें आपने नो जाने कैसे कैसे लालचन लगा है मोहन जी पर अरी कोई ऐसा संदेश किसको कैसी भेज सकता है खास कर कि उसे जिससे आप सबसे ज़्यादा प्रेम करते हो राथा तुम एक बार मेरी बात सुनलो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है सबसे जरूरी बात तुलसी जी जी आपने अपसे तुदू रखाई था मोहन जी को और आपने उनके होने वाले बच्चे से भी तू रखा तुलसी नो सारे पलमचे ची लिए उसने गुन्मून के पैदा होने की खबर तक नहीं दी मुझे क्यों तुलसी जी जी क्यों राध मैं इसा कैसे कर सकते हो तुम गलत समझे हो मैंने इसा कभी नहीं किया बताईए तुलसी जी जी क्या मोहन जी को वो संदेश आप इने भेजे थे बताईए ना तुलसी जी जी वो संदेश आपने भेजे थे या नहीं अगर आपने नहीं भेज़े थे, तो फिर कुछ जिराकर हमें संकेत दे दीजिए राधा, ऐसा कैसे कर सकती हूँ, मैं तो मोहन की फोन का वेट कर रही थी मोहन मुझे एक आवाज देता तो मैं दोड़ी चलिया थी लेकिन उसका मुझे कोई फोन नहीं आया, कोई आवाज दे दी उसने मुझे तो फेर तूलसी जी जी अपको पता है, कि वो संदेश मोहन जी को किस ने भेज़े थे नहीं रादाब, मुझे भी इस सब के बारे में आज ही पता चला मैं खुद हैरान हुए ये सब जानकर मुझे कुछ नहीं पता फिर वो संदेश मोहन जी को किस ने भेज़े होंगे सी फाइव अप टाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड बिलकुल फ्री